आज का हमारा लेटेस्ट वीडियो अपडेट है। रेलवे ने एक और इंटरसिटी EXPRESS में LHB कोच लगा दिया है। नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं Indian Railway के आर. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रेलवे ने कौन सी ट्रेन में बड़ा बदलाव किया है, साथ ही यात्री सुविधाओं में बढ़ोतरी की है। तो चलिए यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट शुरू करते हैं। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि पूरी जानकारी आप तक मिल सके और हमारा चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के लेटेस्ट वीडियो अपडेट आता रहे। संसद में शनिवार को आम बजट के साथ पेश किए जा रहे रेल बजट में मंदसौर नीमच संसदीय क्षेत्र के ग्वालियर से एक सीधी ट्रेन मिल सकती है। इस ट्रेन का प्रस्ताव साढ़े चार महीने पहले सांसद ने पश्चिम रेलवे के जीएम को दिया था। इसके साथ ही ग्वालियर रतलाम इंटरसिटी को LHB कोच से रैक कर दिया गया है। यात्री सुविधाओं में बढ़ोतरी करते हुए ग्वालियर से चलने वाली इंटरसिटी EXPRESS को LHB कोच से लैस कर दिया गया। हालांकि इसमें सुविधाएं में थोड़ी बढ़ोतरी की गई है पहले के मुकाबले, जो आप लोग को ट्रेन के सफर के दौरान मिलेगा। इसके अलावा इस ट्रेन में सभी तरह का सुविधा एवं LHB से कई फायदे हैं। हालांकि रेल बजट में इस ट्रेन का जिक्र हुआ था कि इस ट्रेन को आगे विस्तार किया जाए, लेकिन रेलवे ने इस पर विचार विमर्श करने का और समय लिया है। इसके अलावा और इस ट्रेन में LHB कोच लगा दिया गया है। इस ट्रेन को नीमच तक बढ़ाने के लिए रेलवे को परेशानी आई थी, इसलिए इस पर विचार फिर से किया जा रहा है, जो कि पूर्व में जो शटिंग स्टाफ था वो मेरठ लिंक सिटी को मंदसौर तक बढ़ाने से वहां शिफ्ट कर दिया। इसके अलावा ऐसे में ग्वालियर ट्रेन को नीमच तक बढ़ाने के लिए अलग से प्रस्ताव बनाया जा रहा है। यानी कि इंटरसिटी ट्रेन चित्तौड़गढ़ बढ़ाने में रेलवे की परेशानी थोड़ी आ रही होगी, इसलिए इस ट्रेन में अभी फिलहाल रोक लग गया है। इसके अलावा आपको इसमें सुविधाएं LHB की दिखेगी और नए-नए सुविधा एवं अतिरिक्त कोच भी इसमें देखने को मिलेगा। तो ये था आज का हमारा लेटेस्ट वीडियो अपडेट। इसी तरह के और भी लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।